सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट है। ये ASSESSMENT WORKSHEET six class seventh की विषय हिंदी है। आठ नवंबर 2021 की वर्कशीट है। स्टार्ट करते हैं निर्देश। पढ़ लेते हैं पहले प्रश्न संख्या एक से चार तक के प्रत्येक के लिए, मतलब प्रश्न नंबर एक, दो, तीन, चार के लिए एक अंक मिलेगा बच्चों। प्रश्न संख्या पाँच और छः के लिए दो दो अंक मिलेंगे, पाँच के लिए भी, छः के लिए भी। एवं प्रश्न संख्या सात से दस तक के लिए, मतलब सातवां, आठवां, नौवां और दसवें क्वेश्चन के लिए आपको तीन अंक मिलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो गद्यांश पढ़ लेते हैं पहले। दिव्या अनिल की छोटी बहन है। यूं तो वह शुरू से कमज़ोर है, लेकिन इधर कुछ दिनों से उसे हर समय थकान महसूस होती रहती है। मन किसी काम में नहीं लगता, भूख भी पहले से कम हो गई है। अस्पताल में डॉक्टर ने देखा तो कहा, लगता है दिव्या के शरीर में रक्त की कमी हो गई है, जांच करा कर देखते हैं। यह कहकर दिव्या उन्होंने दिव्या को रक्त की जांच के लिए पास के कमरे में भेज दिया। वहां अनिल को अपनी ही जान पहचान की डॉक्टर दीदी दिखाई दी। डॉक्टर दीदी ने कहा, कहो अनिल, कैसे आना हुआ? अनिल ने बताया कि डॉक्टर ने दिव्या को खून की जांच के लिए आपके पास भेजा है। इतना सुनते ही डॉक्टर दीदी ने दिव्या की उंगली से रक्त की कुछ बूंदें एक छोटी सी शीशे में डाल दी और स्लाइड पर लगा दी। फिर अनिल से बोली, अनिल तुम कल अस्पताल से रिपोर्ट ले जाना। तो अब क्वेश्चन आंसर देखते हैं। रक्त शब्द का पर्यायवाची शब्द होगा खून, ठीक है। कमजोर शरीर में विशेषण शब्द है बच्चों कमजोर। दीदी शब्द का पुल्लिंग शब्द लिखिए, उसका हो जाएगा भैया। कमरा शब्द का बहुवचन होगा कमरे। ऊपर के गद्यांश में से दो शब्द चुनकर लिखिए, तो हम लिख देंगे दिव्या और अनिल। थकावट शब्द में से प्रत्यय और मूल शब्द को चुनकर लिखिए, तो मूल शब्द हो गया थका, प्रत्यय हो गया आवट। प्रश्न नंबर सात है, अनिल दिव्या के साथ अस्पताल क्यों आया था? तो आंसर लिख देंगे, अनिल दिव्या को अस्पताल में दिखाने आया था क्योंकि उसे हर समय थकान महसूस होती रहती थी और मन किसी काम में नहीं लगता था। प्रश्न नंबर आठ में पूछा हुआ है, दिव्या कौन थी, उसे क्या परेशानी थी? हम लिख देंगे, दिव्या अनिल की छोटी बहन थी, उसे थकान और भूख न लगने की परेशानी थी। प्रश्न नंबर नौ में पूछा हुआ है, डॉक्टर ने दिव्या को पास के कमरे में क्यों भेजा, वहाँ उन्हें कौन मिला? तो इसका आंसर हम लिख देंगे, डॉक्टर ने दिव्या को पास के कमरे में खून की जांच के लिए भेजा, उन्हें वहाँ अपनी जान पहचान की डॉक्टर दीदी मिल गई। ठीक है, अब प्रश्न नंबर दस है, डॉक्टर दीदी ने दिव्या की उंगली से रक्त की कुछ बूंदें क्यों निकाली? तो इसका आंसर हम लिख देंगे, ये आंसर नंबर टेन है। डॉक्टर दीदी ने दिव्या की उंगली से रक्त की कुछ बूंदें जांच के लिए निकाली। तो वर्कशीट कंप्लीट हो गई है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.